Hello viewers, welcome back to Kusum's kitchen. आज मैंने बनाया है लहसुनी नमकीन और लहसुनी गाठिया, जो खाने में बहुत ही टेस्टी होता है, बहुत ही पॉपुलर है और इसे आप इजीली घर पे बना सकते हैं। शुरू करते हैं हम रेसिपी को। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें। लहसुनी गाठिया बनाने के लिए पहले हमें बनाना है एक मैजिक मसाला। तो इसके लिए चाहिए हमें दो चम्मच अजवाइन, एक चम्मच काली मिर्च, दो चम्मच लौंग और क्लोव, और ये है एक चम्मच बड़ी वाली जो इलायची आती है, ये वाली जो गरम मसाले में यूज़ होती है, उसके मैंने दाने निकाल लिए हैं जो अराउंड वन स्पून है। इन सारे स्पाइसेस को हम एक ग्राइंडर जार में डालकर और इन्हें ग्राइंड कर लेंगे और इनका बनाएंगे एक फ़ाइन पाउडर। यहाँ मैंने लिया है 25 ग्राम लहसुन और ये है 8 से 10 ग्रीन चिलीज़। पाउडर को हमने पीस लिया है और ये कुछ इस तरह से बिल्कुल फ़ाइन पाउडर होना चाहिए। अगर पाउडर बिल्कुल फ़ाइन नहीं है तो आप इसे चल छलनी में भी छान सकते हैं। इसे मैंने निकाल लिया है एक तरफ और सेम वे में हम यहाँ पर ग्रीन चिलीज़ को और गार्लिक को एक साथ पीस लेंगे। चूँकि ये लहसुनी सेव है तो गार्लिक को यानी कि लहसुन तो हमें चाहिए ही, ग्रीन चिली को आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो यहाँ है हमारे पास इसका फाइन पेस्ट, इसे भी हम एक बॉल में निकाल लेते हैं। अब हम बनाते हैं गाठिया। तो इसके लिए हमें चाहिए यहाँ पर 800 ग्राम बेसन और चिकपी फ्लावर। इसमें मैंने डाल दिया है वो जो हमने मसाला ग्राइंड किया था अभी अभी, वो इसमें डाल दिया है। इसी के साथ में यहाँ पर मैंने लहसुन और चिली का पेस्ट डाल दिया है, हाफ स्पून हल्दी पाउडर और टर्मरिक पाउडर डाल दिया है, टू स्पून इसमें जाता है सॉल्ट और नमक, red chilli powder two spoon, हींग हम इसमें डालेंगे बिल्कुल दो से तीन चुटकी, और ये है काला नमक और ब्लैक सॉल्ट वन स्पून। ये है खड़ा धनिया जो बहुत ही अच्छा और बेहतरीन टेस्ट देता है हमारे गाठिया को। तो एक चम्मच मैंने वो डाला है और यहाँ पर मैं अजवाइन डाल रही हूँ फिर से एक चम्मच, जो पाउडर नहीं है, खड़ा अजवाइन है। यहीं पर हम ऐड करेंगे 150 मिलीलीटर कुकिंग ऑयल। यहाँ पे आप सारी चीज़ों का मेज़रमेंट जिसे बताया है उसी के अकॉर्डिंग लें। स्पाइसेस आप कम और ज़्यादा कर सकते हैं, पर जो हमने ऑयल और बेसन का रेशो लिया है वो प्रॉपर होना चाहिए। इसे हमने मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा थोड़ा करके पानी और इसका एक डो बना लेंगे, यानी कि हमें आटा गूंद लेना है और इस आटे को हमें वेट नहीं करवाना है। जैसे ही आप आटा लगाएं उसके बाद में सेव मेकर जो है उसे हम रेडी करके रखेंगे और इमीडिएटली हम सेव या गाठिया फ्राई करेंगे।
जिस तरह से हलवाई मार्केट में सेव, नमकीन या गाठिया बनाते हैं, वो यही तरीका है जिस तरह से वो बनाते हैं। एकदम प्रोफेशनल वे में हम भी बना रहे हैं, आप भी इस तरह से ट्राई कर सकते हैं। ये सेव मेकर है और इसे मैं ग्रीस कर ले रही हूँ ऑयल से। इसे आप किसी भी बर्तन की शॉप से या फिर ऑनलाइन भी परचेज़ कर सकते हैं। दो सौ तीन सौ रुपये में बहुत ईजिली मिल जाता है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं इसका लिंक दे दूँगी, आप वहाँ से भी इसे परचेज़ कर सकते हैं। इसमें हर तरह के नमकीन के और गाठिया के नोज़ल्स हैं। तो यहाँ हम गाठिया बना रहे हैं तो मैं यहाँ सबसे बड़े वाला नोज़ल चूज़ करने वाली हूँ, ताकि हमारे जितने भी मसाले इसमें डाले हैं वो सारे बड़े मसाले हैं और इजीली इसमें से बाहर निकल आएँ। तो इस तरह से हम इसे फिक्स कर लेंगे और सिलेंडर के अंदर भर लेंगे वो पेस्ट जो भी अभी हमने रेडी किया था। हमने इसमें सिलेंडर में जो स्टफ़ था वो भर दिया है और इसे क्लोज़ कर लिया है। ऑयल हमारा हॉट हो चुका है और इसके अंदर हम पंप करना शुरू करेंगे हमारे गाठिया। आप देख सकते हैं बहुत परफेक्ट तरीके से हमारे गाठिया बाहर निकल के आ रहे हैं। एक बार में आप ओवरलोड ना करें, उतने ही गाठिया आप डालें जितने कि इसमें आ सकते हैं। फ्लेम को यहाँ पर मैंने मीडियम रखा हुआ है। एक बैच को फ्राई होने में दो से तीन मिनट का टाइम लग जाता है। एक मिनट हो चुका है। अब हम इसे टर्न करके दूसरी तरफ भी फ्राई कर लेंगे। इस तरह से लहसुनी गाठिया आप भी घर पर बना सकते हैं और इसे एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके कम से कम वन मंथ तक एंजॉय कर सकते हैं। ये बहुत ही परफेक्ट टी टाइम स्नैक है, मूवी टाइम स्नैक है और अगर आप कहीं बाहर ट्रेवल कर रहे हैं तब भी बहुत ही परफेक्ट रहता है। और इस तरह से अगर आप बनाएंगे तो आपको बहुत पसंद आएगा। बच्चों के लिए बना रहे हैं तो स्पाइसेस अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर लें, थोड़ा सा कम स्पाइसी बनाना चाहते हैं तो। पिछली बार जो मैंने रतलामी सेव और रतलामी नमकीन बनाया था उसका वीडियो आपने बहुत पसंद किया था। अगर आपने नहीं देखा है तो मेरे चैनल पर आप जाकर देख लें, उसका लिंक मैं यहाँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे, दे दूँगी, आप उसे एक बार चेकआउट कर सकते हैं। तो इस तरह से हमारा जो गाठिया है वो क्रिस्पी हो चुका है और इसे मैं बाहर निकालूंगी। ये जैसे ठंडा होगा ना ये बिल्कुल करारा हो जाएगा, जैसा कि आप देख सकते हैं ये बिल्कुल क्रिस्पी हो चुका है। आप इसे बनाएं, एंजॉय करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, रेसिपी को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thanks for watching.